हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं बनाऊंगी evening snacks में मैदे के आटे का बहुत ही क्रिस्पी सा testy सा नाश्ता, लेयर वाला। जो चलो फिर क्या है बनाते हैं, जिसके लिए मैंने लिया है एक कटोरी मैदा। इसे मैंने बहुत अच्छे से छान लिया है और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी क्रश करके अजवाइन, जिससे कि बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। थोड़ा सा आटे में हम डालेंगे चुटकी भर नमक और इसे बहुत अच्छे से मिला लेंगे। फिर मोयन लगाएंगे। मोयन मैंने घी का लगाया है। इसे भी हम हाथ से बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये आटा बंधने लगेगा, समझ लिए परफेक्ट मोयन लग गया है। और इसे हम ज़्यादा नहीं गूँथेंगे, बस पानी मिला के हल्का सा रख देंगे थोड़ी देर के लिए रेस्ट के लिए। फिर एक हम घोल बनाएंगे जिसमें मैंने पिघला हुआ घी लिया है दो चम्मच, एक चम्मच मैंने उसमें मैदा डाल दिया है। इसे भी हम रख देंगे। फिर हम बनाएंगे फिलिंग, जिसमें मैंने लिया है तीन से चार उबले हुए आलू। इन्हें मैंने छील लिया है और तोड़ लिया है। फिर पैन में रखा है तेल, उसमें डाला जीरा। फिर इसे हम आलू को डाल देंगे, मिला लेंगे। फिर डालेंगे थोड़ा सा नमक, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, चाट मसाला, थोड़ा सा अमचूर पाउडर। इसे सब डाल के बहुत अच्छे से मिलाएंगे। सबसे लास्ट में डालेंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट, इससे कि बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त टेस्ट आता है। जब आप बनाइए तो ये ज़रूर से डालिए, इसे बिल्कुल मत स्किप करिए। इससे जो टेस्ट आता है बहुत अच्छा आता है। इसे बहुत अच्छे से भून लेंगे, फिर इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। फिर जब ये ठंडा हो जाएगा फिर इसी फिलिंग भरेंगे। और ये आटा मेरा सेट हो गया था। फिर इसे हम मसल के एक छोटी सी लोई बनाएंगे। और मेन प्रोसेस ये रहता है, आप ऐसे नॉर्मल भी बना सकते हैं, लेकिन लेयर वाला बनाएंगे जो कि देखने में बहुत अच्छा लगता है। छोटी सी लोई बेलने के बाद इस पर हम जो घी और मैदे का घोल था वो लगाएंगे। थोड़ा सा मैदे की डस्टिंग करेंगे ऊपर से। बस इसे हम एक बार अटपट लेंगे इधर दोनों तरफ से, एक बार इधर से एक बार उधर से। फिर इसे हम एक छोटा सा राउंड करके ये देखिए ऐसे दबा लेंगे और बहुत हल्के हाथ से बेलेंगे। इससे क्या होगा कि बहुत अच्छी लेयर बनेगी। और जब ये हम फ्राई करेंगे तो लेयर अपने आप से ही पता चलने लगेंगे। बस हम मसाले का एक छोटा सा बॉल बना के इसमें रख लेंगे और इसे हम अच्छे से दबा के बांध लेंगे। और ये देखिए बिल्कुल मेरा परफेक्ट नाश्ता बन के तैयार हो गया है। इसी तरह हम सारे बना के रख लेंगे, फिर इसे हम फ्राई करेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। हाँ, कुछ लोग अनलाइक कर देते हैं, उनका भी thank you, क्योंकि आके चैनल पर देखते तो ज़रूर हैं। और बस कढ़ाई में हम तेल रख देंगे, बस धीमी आंच पे इसे हमें फ्राई करना है क्योंकि बहुत ही क्रिस्पी बनता है। अगर फुल पे आप करते हैं तो क्रिस्पी उतना नहीं बनता है। बहुत अच्छे से अलट पलट लेंगे, गोल्डन कलर आने तक इन्हें हम फ्राई करेंगे। ये देखिए मेरे बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। इसे आप हरी चटनी टमाटो केचप के साथ, चाय के साथ खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है, बच्चों को बहुत पसंद आता है। आप भी एक बार अपने घर में इस तरह से ज़रूर से ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। ये देखिए बिल्कुल फूला हुआ और क्रिस्पी बना था, अंदर से देखिए कितना अच्छे से फूल गया था। और मेरे घर में तो सबको बहुत पसंद आया था। एक बार आप भी अपने घर में ज़रूर से ट्राई करिए, बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए, खुश रहिए।
सॉस के साथ तो अच्छा लगेगा।
फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक की बाय बाय।